कृषि कानूनों के विरोध में दिल्ली बॉर्डर पर धरने पर बैठे किसानों को छह महीने पूरे हो गए हैं। देश भर के किसानों ने इस दिन को काला दिवस के रूप में मनाया। उत्तर प्रदेश में गुरुद्वारा श्री गुरु सिंह सभा के हेड ग्रंथी सरदार बलविंदर सिंह ने कृषि कानूनों के विरोध में गुरुद्वारा साहिब से काले झंडे के साथ पैदल यात्रा निकालकर बड़े चौराहे पर धरना दिया। साथ ही कलेक्ट्रेट में कृषि कानूनों को वापस लेने का अपना मांग पत्र जिलाधिकारी को सौंपा। सरदार बलविंदर सिंह ने बताया कि जो कृषि कानून बनाए गए हैं वे तीनों ही देश हित में नहीं है। उन्होंने कहा कि किसान आंदोलन के छह महीने पूरे होने के बाद भी केंद्र सरकार ने काले कानून वापस लेने का कोई निर्णय नहीं लिया है। एम एस पी लागू करवाने के लिए बूढ़े, बच्चे, महिलाएं हर मौसम में आंदोलन कर रहे हैं, फिर भी सरकार अपने बनाए काले कानून पर ही अड़ी हुई है, जो देश की जनता का वर्तमान और भविष्य को चौपट कर देगी।
राष्ट्रपति जी और कृषि मंत्री तक बेनती करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि कृषि कानून को रद्द किया जाए और ये कोरोना का प्रकोप जो चल रहा है इसके तहत जो मौतें हो रही हैं उसके जिम्मेदार हम खुद हैं, हमारे प्रधानमंत्री हैं, हम लोग हैं। हम बेनती करते हैं कि हमारी मांगों को पूरी करें और लोग अपने घरों में जाएं, अपना इलाज करवाएं, नहीं तो हमारे हिंदुस्तान की हालत बहुत बुरी हो। हमारी डेमोक्रेसी बिल्कुल नहीं है और हम दूसरों के लिए कानून बनाते हैं, हमारे खुद के लिए कोई कानून नहीं था। जब यहाँ लोग मास्क लगा के चल रहे तो हमारे प्रधान Narendra modi बंगाल के अंदर बगैर मास्क के हजारों की रैलियां कर रहे थे, तो Police मरी, जवान मरे और कई जाने मरे, जिसके जिम्मेदार कौन हो सकते हैं। हमें लाल अपनी गद्दी के लिए हम कुछ भी करते हैं, हमें पब्लिक का ख्याल रखना चाहिए। पब्लिक है तो सरकार है, पब्लिक नहीं है तो सरकार नहीं है। पब्लिक कुर्सी पर बैठाना भी जानती है और उतारना भी जानती है। हम रिक्वेस्ट करते हैं कि हम लोगों की बेनती मंजूर की जाए, इन कानूनों को रद्द किया जाए और किसान बड़ी ही खुशी से अपने घर जाएंगे। धन्यवाद करता हूँ आपके पूरे स्टाफ का, डी एम साहब का, जिन्होंने हमारी बेनती को प्रमाण किया है। ये हमारी बेनती वहां तक दिया आपने प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति उन तक पहुंचनी चाहिए। धन्यवाद बहुत बहुत। मैं आपके पूरे मीडिया वालों का बहुत धन्यवाद करता हूँ।